फिलहाल रुख करते हैं कुछ और खबरों का। पटना से खबर, जहां वकील जितेंद्र की हत्या के विरोध में वकील सड़कों पर उतर आए हैं और प्रदर्शन कर रहे हैं। जी मीडिया संवाददाता रजनीश मौके पर मौजूद थे और प्रदर्शन कर रहे वकीलों से उन्होंने बात की।
पटना में अधिवक्ता की हत्या के बाद विरोध स्वरूप तमाम सारे जो वकील हैं पटना हाईकोर्ट के, उन्होंने बेली रोड चौराहा को एक बजे दिन से ही जाम कर रखा है और देख सकते हैं किस तरीके से इनका प्रदर्शन है। यहाँ पे भारी संख्या में वकील हैं और हालांकि इसको लेकर पुलिस प्रशासन भी यहाँ पे काफी संख्या में मौजूद है, लेकिन पटना के जो लाइफ लाइन कही जाती है बेली रोड, वो घंटों घंटों से जाम है और पूरे पटना और आसपास का ये जो बेली रोड और आसपास का इलाका है, ट्रैफिक हजार्ड की स्थिति है। इनकी मुख्य रूप से मांग है कि अपराधी का जल्द से जल्द गिरफ्तारी हो, साथ ही साथ यहाँ मौके पर पहुंचे डी जी पी, चीफ सेक्रेटरी और मुख्यमंत्री, इसका ये मांग कर रहे हैं। किस तरह से क्या कुछ मांग है?
देखिए, हमारी मांग ये है, हमारी मांग है कि जो अपराधी है और इस अपराध के हत्या के पीछे जो भी व्यक्ति है उसकी गिरफ्तारी अविलंब किया जाए और चौबीस घंटे के भीतर गिरफ्तारी हो और एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट लागू हो। अभी तक कोई भी आला अधिकारी हमारे पास नहीं आए हैं।
परिवर्तन नहीं, हमको व्यवस्था परिवर्तन चाहिए। तो जिस तरीके से काफी उग्र हैं जो तमाम सारे वकील हैं, करे तेवर इनके और लगातार विरोध प्रदर्शन जारी है और इनका कहना है कि अगर बातें इनकी नहीं मानी जाती है तो ये अपना आंदोलन और तेज करेंगे और आगे दिन से रणनीति के तहत धरना प्रदर्शन का दौर जो है वो भी जारी रहेगा। कैमरामैन अनिमेश के साथ रजनीश, जी मीडिया, पटना।
रजनीश हमारे साथ जुड़े हैं और अपडेट इस मामले पर लेंगे। रजनीश, अभी तक कुछ पता चल पाया या कुछ गिरफ्तारी हुई इस मामले में? वकील शांत हुए क्या?
देखिए, अभी तक अगर जाम की बात करें तो पुलिस प्रशासन हाथ पे हाथ धरकर बैठी है। यहाँ पे पूरी तरीके से प्रशासन इस मसले को लेकर हैंडीकैप्ड है और जो जाम की स्थिति है बेली रोड और उसके आसपास का, चाहे वो केदबईपुरी का इलाका हो, नागेश्वर कॉलोनी हो, इनकम टैक्स और गोलंबर हो, आसपास के जितने इलाके हैं बुरी तरीके से पिछले पांच छह घंटे से जाम की स्थिति है। पटना में ट्रैफिक व्यवस्था चरमरा गई है, अस्त व्यस्त की स्थिति है और जो तमाम सारे वाहन चालक हैं, लोग हैं, वो हकलान है इस पूरी स्थिति को लेकर। लेकिन प्रशासनिक अधिकारी यहाँ पे बड़ी तादाद में मौजूद हैं, लेकिन वो हाथ पर हाथ धरकर बैठे हैं, क्योंकि काफी उग्र हैं जो यहाँ पे आंदोलन कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं अधिवक्ता तमाम सारे। और दूसरी ओर अगर बात करें तो ए डी जी ने ये जरूर कहा है कि कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द गिरफ्तारी हो, लेकिन दूसरी ओर उन्होंने ये दलील दी कि पिछले पांच महीने में अपराध का ग्राफ जो है वो काफी कम हुआ है बिहार में, और हत्या चाहे अपहरण चाहे दूसरी जो वारदात हो, आपराधिक घटना हो, उसमें कमी आई है। अब लिहाजा यहाँ पे वकील जो है ये मांग कर रहे हैं कि कोई उच्च अधिकारी यहाँ पे आए, डी जी पी आए, तभी वो अपनी बातों को और उनके सामने रख के वो अपना प्रदर्शन खत्म करेंगे।
जी जी जी
और लिहाजा पूरे तरीके से पंगु हो गया है यहाँ पे यातायात व्यवस्था और लोग परेशान हाल और पूरी स्थिति जो है यथास्थिति बनी हुई है हाई कोर्ट के ठीक सामने।
रजनीश, आपका शुक्रिया फिलहाल इस अपडेट के लिए।
आपको बता दें कि पटना में दिन दहाड़े हाईकोर्ट के वकील की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। घटना को शास्त्री नगर थाना क्षेत्र के पुनाईचक में उस वक्त अंजाम दिया गया जब वो रोज की तरह प्रैक्टिस के लिए कोर्ट जा रहे थे। हालांकि वकील को आनन फानन में आई जी I am S ले जाया गया था, लेकिन तब तक उनकी मौत हो चुकी थी। घटना के पीछे जमीन विवाद को वजह बताया जा रहा है। मृतक के भाई ने हत्या का आरोप मृतक की पत्नी और साले पर लगाया है। इस मामले में दस लोगों पर नामजद प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है। फिलहाल पुलिस हर एंगल से हत्याकांड की जांच कर रही है।
शास्त्री नगर थाना क्षेत्र में एक व्यक्ति को गोली लग गई है, तो हम लोगों को जैसे जानकारी मिली घटनास्थल पर पहुंचकर उन्हें इंजर्ड हालत में आई जी I am S अस्पताल लाया गया। जितेंद्र कुमार जी नाम है इनका, और आई जी I am S में इन्हें डेथ इनका डिक्लेयर किया गया।
कहाँ गोली लगी थी सर? कितनी गोली लगी?
वो अभी क्योंकि ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट हम लोग पोस्टमार्टम करा रहे हैं, पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद सारा क्लियर हो पाएगा।
आखिर क्या वजह है ये गोली?
इनके भाई हैं साथ में और इनके द्वारा बताया गया है कि इनका कुछ पैटर्नल प्रॉपर्टी है।